दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपसे चर्चा करूँगा आतिशी के द्वारा जो लेटर लिखा गया है एलजी को, उसमें उन्होंने क्या कहा है और दिल्ली सरकार के कानूनी प्रावधान क्या हैं, कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलता है और किस तरह से आतिशी का लेटर कहीं ना कहीं इस बात की गवाही देता है कि दिल्ली सरकार में गड़बड़ हुई है और केजरीवाल साहब का जो मकान बना है उसमें कानूनों की अनदेखी हुई है। मैं आपके सामने एक एक करके सारे एग्जाम्पल विद रूल्स आज रखूँगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन ज्ञानवर्धक होगा और उसके बाद क्या होगा, पंद्रह दिन बाद जब रिपोर्ट आएगी चीफ सेक्रेटरी की तब क्या होगा, उसकी चर्चा भी हम करेंगे। तो शुरुआत करते हैं आतिशी के लेटर से। आतिशी ने तीस चार मतलब तीस अप्रैल 2023 को एक चिट्ठी लिखी थी जिसमें उन्होंने ये कहा था कि एलजी ने उनको मीडिया रिपोर्ट से ये पता लगाया कि एलजी ने चीफ सेक्रेटरी को इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि जितने भी घर के रेनोवेशन संबंधित कागज हैं उनको सीज किया जाए और उस पर इन्वेस्टिगेशन करके दो हफ्ते में रिपोर्ट दी जाए। ये बात सही है, आप लोगों ने भी मीडिया में सुना होगा, हमने भी मीडिया में सुना है। लेकिन जो तथ्यों की बात है वो हम उस पर आते हैं। आतिशी का ये कहना है कि मैं पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हूँ और I am primarily responsible for any government business pertaining to Public Works Department reference Rule 4.2 of the Transaction of Business of Government of NCT Rules 1993. Therefore, I am myself compelled by constitutional duty to the people of public in whose name I hold my mandate to write to you regarding my concern which is unconstitutional and undemocratic in nature. ये बात सही है कि रूल 4.2 में ये लिखा गया है और बहुत क्लियरली लिखा गया है, ये कहा गया है कि आप एज ए मंत्री अपने डिपार्टमेंट की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होगी। ये बहुत क्लियरली लिखा गया, तो इसमें तो कोई एतराज नहीं है। एलजी ने ये नहीं कहा कि आप मंत्री नहीं हैं, तो इस तथ्य में कोई ऐसा एंगल नहीं है जिस पे हम चर्चा करें। उसके अलावा उन्होंने लिखा है कि जो भारत सरकार का एक अमेंडमेंट आया था, सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट, जिसके तहत दिल्ली सरकार बनी थी, उसमें ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स 1991, उसमें जो गाइडलाइंस दी गई थी कानून में, उस हिसाब से 1993 में रूल्स बनाए गए थे प्रेसिडेंट ऑफ india के द्वारा। उसके हिसाब से दिल्ली सरकार को चलना था। और सुप्रीम court में जब यह मुद्दा गया तो सुप्रीम court ने यह कहा कि ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स जिस तरह से कानून में है उस तरह से राज्य सरकार और केंद्र सरकार को काम करना चाहिए। बिल्कुल सही है, कहीं पे भी ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स में इसको वायलेशन की बात नहीं कही गई है। आतिशी ने अपने लेटर में इस बात को माना है कि as per transaction of business rules 19(5 उसमें एलजी को यह अधिकार है कि वो कागज मांग सकते हैं। अब 19(5 क्या बोलता है वो मैं आपके सामने पढ़ के बताता हूँ। 19(5 ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स बोलता है कि the lieutenant governor may call for papers relating to any proposal or matter in any department and such requisition shall be complied by the secretary to the department concerned. He shall simultaneously inform the minister in charge of the department of the action taken by him. तो एलजी ने जो कागज मंगाए हैं, सेक्रेटरी को वो एलजी को कागज देने हैं और साथ में कंसर्न मिनिस्टर को भी इन्फॉर्म करना है। तो मुझे नहीं लगता कि इसके अंदर कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है। तो आतिशी का ये नाराजगी कि एलजी साहब ने कागज क्यों मंगवाए हैं, ये उचित नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो गुस्सा आतिशी ने निकाला है एलजी के ऊपर, उसके पीछे कोई लीगल आधार नहीं है। अब मुद्दा यह आता है कि जिन बातों का आतिशी ने इग्नोर किया, उसी business transaction of business rules के अंदर Atishi being a minister, problem क्या है कि हमारे नेताओं को पिक एंड चूज की आदत है, वो पूरा कानून नहीं पढ़ते, वो वही लाइन पढ़ते हैं जो उनको सूट करती है। अब कौन से कानून में आतिशी को जवाब देना चाहिए एज ए पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, अब हम जरा उसकी बात कर लेते हैं ताकि स्थिति और क्लियर हो जाए हम सबके सामने। अब सवाल आता है कि इसी ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स के अंदर एक रूल है 7 और 8, वो मैं आपके सामने पढ़ के सुनाता हूँ और कितने गंभीर आरोप लगते हैं इस समय पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर पे, यह भी अब आपके सामने हो जाएगा। अब सवाल यह आता है कि ऑल प्रपोजल्स, रूल नंबर 8 ये बोलता है Delhi business of transaction rule का, all proposals referred to in the schedule shall be submitted to chief minister after consideration by the minister in charge with a view to obtain his order for circulation of the proposal under Rule 9 or placing it for the consideration of council. इसका मतलब अगर कोई भी प्रपोजल आता है जिसके अन-, जो शेड्यूल में दिया गया है वो चीफ मिनिस्टर की कंसेंट के बगैर नहीं हो सकता। अब चीफ मिनिस्टर की कंसेंट कहाँ चाहिए, शेड्यूल क्या बोलता है? शेड्यूल 5 बोलता है प्रपोजल्स, 5 बोलता है proposals which affect the finances of the capital which do not have the consent of the finance minister. जब आप अड़तालीस, 45 करोड़ का बंगला रिनोवेट कर रहे हो तो दिल्ली की सरकार है, उससे दिल्ली के टैक्स पेयर के पैसे पे असर होता है। ये पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर अप्रूवल दे रहे हैं, क्या फाइनेंस मिनिस्टर को पिक्चर में रखा? पहली बात, क्योंकि इसका प्रूफ कहीं नहीं मिला। अगर आपने इस तरह का प्रपोजल लिया और फाइनेंस मिनिस्टर ने मना कर दिया तो क्या चीफ मिनिस्टर ने गो अहेड किया? ये इन्वेस्टिगेशन का मुद्दा है कि क्या ये प्रपोजल 45 करोड़ का दिल्ली के फाइनेंस मिनिस्टर के पास गया था या नहीं, और अगर नहीं गया था तो क्या इसको चीफ मिनिस्टर ने पर्सनली अप्रूव किया? अगर नहीं किया तो ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स के हिसाब से पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर दोनों गुनहगार बनते हैं, क्योंकि जो गाइडलाइंस हैं, ये जो प्रपोजल है, ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के पास जाना चाहिए था। और ये प्रपोजल जब काउंसिल ऑफ 500 रुपए से अगर का कोई भी प्रपोजल है तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के पास जाना चाहिए था, उसकी एक कॉपी एलजी के पास जानी चाहिए थी। क्या इस प्रोसेस को फॉलो किया गया? क्या पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट के मंत्रालय ने और मंत्री ने इस प्रोसेस को फॉलो किया या नहीं किया? ये आज अपने आप में सबसे बड़ा सवाल बनता है। आतिशी जी इस सवाल को खा गई, इस सवाल का जवाब नहीं दिया। एक सवाल और आता है, मान लीजिए कि आज सरकार को लगता है कि नहीं, एलजी ने जो किया है वो गलत किया है। इसी ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स में सेक्शन 50, 51 और 52, 50, 51 और 52 में यह कहा गया है कि अगर आपको लगता है कि ये प्रपोजल और आपके एलजी के बीच में मतभेद हैं तो आप इस प्रपोजल को सेंट्रल गवर्नमेंट को भेज सकते हैं कि एलजी साहब हमारी इस बात को नहीं मान रहे हैं, there is a difference of opinion. जो सेंट्रल गवर्नमेंट के आदेश आएंगे उस हिसाब से एलजी साहब कंसर्न मिनिस्टर को आदेश देंगे और उस मंत्री को यह बात फॉलो करनी पड़ेगी। तो अगर आपको लगता था कि एलजी साहब और आपके बीच में मतभेद हैं तो क्या आपने इस प्रपोजल को एलजी के माध्यम से सेंट्रल गवर्नमेंट को भेजा ताकि क्लैरिटी आ जाए? आपने वो भी नहीं किया। इसका मतलब यह है कि आपने ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स को वायलेट किया, आपके मतभेद थे एलजी के साथ, उसको भी आपने एस्केलेट नहीं किया और आपने पूरे सिस्टम को इग्नोर करके डिसीजन लिया। क्या यह कानून सम्मत है? अब जो एलजी ने कहा है वो किस आधार पे कहा है, यह भी हमें समझना जरूरी है। जो सेक्शन 57 है ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स का, वो ये बोलता है the chief secretary and the secretary of the department concerned are severally responsible for the careful observation of these rules, and when either of them consider that there has been any material departure from these rules, he shall personally bring it to the notice of minister in charge, chief minister and LG.
रूल बहुत क्लियर कहता है कि चीफ सेक्रेटरी और कंसर्न सेक्रेटरी को अगर किसी भी तरह से किसी रूल की अनदेखी की गई है तो मंत्री के मंत्री के संज्ञान में, चीफ मिनिस्टर की संज्ञान में और एलजी की संज्ञान में लाना चाहिए। एलजी ने अपनी चिट्ठी में क्या कहा है? एलजी ने अपनी चिट्ठी में चीफ सेक्रेटरी को यह कहा है कि आप ये इन्वेस्टिगेशन करके पता करें कि क्या रूलों, रूल जो हैं, रूल्स की अनदेखी तो नहीं हुई। अभी तो सिर्फ यही पूछा है एलजी ने दो हफ्ते के अंदर, अभी तो उन्होंने कोई वर्डिक्ट दिया नहीं। अगर एलजी ने यह पूछा है तो आतिशी क्यों घबरा रही हैं? अब आती है बात कि evidence क्या है। जब सत्येंद्र जैन ने चीफ इंजीनियर को यह लिखा कि इस प्रॉपर्टी से रिलेटेड या इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड, मतलब चीफ मिनिस्टर आवास से रिलेटेड जितने भी कागज होंगे आप डायरेक्टली मेरे पास लाएंगे, ये अपने आप में रूल्स का वायलेशन और अनदेखी है। इसका मतलब यह है कि जिस मंत्री ने कानून तोड़ा, क्या वो आपको कंसेंट देगा? पहला सवाल ये है। इसका मतलब यह है कि उसके सेक्रेटरीज को भी बाईपास किया गया मंत्री द्वारा। अब ये हुआ या नहीं, ये चीफ सेक्रेटरी की रिपोर्ट में सामने आएगा। दूसरा, आम आदमी पार्टी और उसके नेता हमेशा ट्रांसपेरेंसी की बात करते थे। अगर आपने कोई गड़बड़ नहीं करी है, कोई घपला नहीं किया है, तो आप क्यों घबरा रहे हैं? किस बात की चिंता है आपको? क्योंकि ट्रांसपेरेंसी चाह रहे थे आप, ईमानदारी चाह रहे थे, तो ट्रांसपेरेंसी और ईमानदारी की बात एलजी ने भी करी है कि जांच करके कागज सार्वजनिक कर दिए जाएं, इसमें दिक्कत क्या है? अगर आपने चोरी नहीं की तो क्यों घबरा रहे हैं? दूसरा, गवर्नेंस में एक सबसे बड़ा मुद्दा होता है चेकर एंड मेकर का, या मेकर और चेकर का जिसको हम बोलते हैं, कि जो आदमी प्रपोजल बनाएगा वही उसको अप्रूव नहीं करेगा, एक दूसरा आदमी अप्रूव करेगा, ताकि अगर प्रपोजल के अंदर कहीं कोई खामियां हैं तो दूसरा आदमी उसको देखे, पॉइंट आउट करे और उसका करेक्शन हो। हर गवर्नेंस सिस्टम में, चाहे वो प्राइवेट हो, सरकार हो, कहीं पे भी हो, ये चेक्स एंड बैलेंसेस जरूरी होते हैं, क्योंकि एक आदमी को अगर आप पूरी जिम्मेवारी देती है, दे देते हैं तो भ्रष्टाचार की पूरी संभावनाएं होती हैं। और यही मेकर और चेकर सिस्टम को सत्येंद्र जैन ने केजरीवाल के कहने पे वायलेट किया। ना ये प्रपोजल काउंसिल में गया, ना प्रोसेस फॉलो हुए, जो भी परचेजेस हुई या प्रपोजल बने, बजट बने, वो चीफ इंजीनियर ने डायरेक्ट मंत्री से अप्रूवल लिया और उसको उन्होंने लागू कर दिया। तो ये अपने आप में एडमिशन है वायलेशन का। क्या आतिशी जी इस बात को मानेंगी कि सत्येंद्र जैन की चिट्ठी अपने आप में कानून तोड़ती है?
अब तो वो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हैं, कागज उनके पास भी होंगे, फाइलों की कॉपीज उनके पास भी होंगी, वो उसको देख सकते हैं। तो कहने का मतलब है दोस्तों आज कि जो चिट्ठी लिखी है आतिशी ने, हो सकता है केजरीवाल के डिफेंस में लिखी हो, उनको प्लीज करने के लिए लिखी हो, क्योंकि वो उनकी मेहरबानी से पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर बने हैं और तो कोई काबिलियत है नहीं, क्योंकि पहले भी जब सत्येंद्र जैन पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर थे, उनकी काबिलियत और इनकी काबिलियत में कोई कोरिलेशन नहीं है। ना आतिशी इंजीनियर थी हैं, ना सत्येंद्र जैन इंजीनियर थे, तो उनको नहीं पता कि पीडब्ल्यूडी में काम कैसे होता है, मटेरियल सिलेक्शन कैसे होता है, किस इंजीनियरिंग एस्पेक्ट्स को ध्यान रखा जाता है, किसकी ज़रूरत है, किसकी नहीं है। तो दोनों ही इंजीनियर नहीं है, तो टेक्निकली दोनों अनपढ़ मंत्री हैं। वो जब बात आती है पीडब्ल्यूडी की केजरीवाल साहब की भाषा में कि जब एक अनपढ़ प्रधानमंत्री है तो आपने अनपढ़ मंत्री बना दिए, तो गलती तो वो करेंगे। अब कितनी बड़ी गलती हुई है इसका इन्वेस्टिगेशन अब जब रिपोर्ट आएगी चीफ सेक्रेटरी की, उसके बाद पता लगेगा। अब सवाल यह है कि चीफ सेक्रेटरी की रिपोर्ट आने के बाद एलजी क्या करेंगे। एलजी के पास दो ही रास्ते हैं। अगर रिपोर्ट आती है कि कोई वायलेशन नहीं हुआ तो केस खत्म हो जाता है, केजरीवाल साहब यहीं बरी हो जाते हैं। लेकिन अगर रिपोर्ट में यह आता है कि कानूनों का वायलेशन हुआ है, सिस्टम वायलेट हुआ है, तो इसका मतलब इसमें कहीं ना कहीं माल प्रैक्टिस या करप्शन की बू आती है। डेफिनेटली इस रिपोर्ट को एलजी साहब सीबीआई को फॉरवर्ड करेंगे कि आप इस पे इन्वेस्टिगेशन करें। इसका मतलब यह है कि एक केस सत्येंद्र जैन के खाते में और जुड़ जाएगा और दूसरा केजरीवाल साहब खुद पहली बार एक केस के फेस बन जाएंगे। देखते हैं एलजी साहब की जो आदेश है उस हिसाब से चीफ सेक्रेटरी की रिपोर्ट क्या बोलती है, हम उस पर भी चर्चा करेंगे। अगर आपको लगता है कि ये जानकारी आपको पसंद आई, अच्छी लगी, तार्किक लगी, तथ्यों के ऊपर आधारित थी, तो मेरा निवेदन है कि इसको आप सर्कुलेट करें। लोगों को जानकारी होनी चाहिए कि देश में क्या चल रहा है और कौन सा कानून का कैसे वायलेशन होता है। फिर मुलाकात होगी एक और वीडियो के साथ, तब तक वंदे मातरम। और जाते जाते इस चैनल को SBRIBE जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।